और so good morning everyone. So जो Species सीरीज़ है उसका ये लास्ट लेक्चर है और uh, इसमें मैंने आपको सारी Species करा दी हैं। तो ऑलमोस्ट सारी इंडिया की जो इम्पोर्टेंट Species हैं तो वो हमारी कवर हो चुके हैं। तो Species ज्ञान नाम से एक आपकी प्लेलिस्ट है यूट्यूब के अंदर, uh, इसी चैनल के अंदर, तो आप उसको फॉलो करें, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एटलीस्ट अगर आप Species के बारे में पढ़ेंगे, जानेंगे, तो जो भी क्वेश्चंस आएंगे उनको आप हैंडल कर सकते हैं। तो देखते हैं, अब देख मेनली देख लेते हैं टाइगर की बात करें तो टाइगर का आप देख लो, जैसे सभी ने देखा ही होगा टाइगर, एटलीस्ट जू में देखा ही होगा कि येलोइश इसकी बॉडी है और इसके ब्लैक से स्ट्रिप है, फिर शरीर में इधर वाइटिश है, इधर इसके हेयर होते हैं, ये कुछ ऐसा है। एंड इसकी साइज़ वेरी करती है। जो फीमेल है इसकी size, female is smaller in size than male. जो फीमेल है उसकी साइज़ स्मॉलर है मेल्स के कंपैरिजन देखा जाए। डिस्ट्रीब्यूशन देखा जाए तो वाइल्ड में एशिया के अंदर ये रॉयल बंगाल टाइगर जो मोस्ट कॉमन सब Species है टाइगर की, ये प्राइमरली इंडिया में और बांग्लादेश में ही पाई जाती है। इंडिया में डिस्ट्रीब्यूटेड थी through out the country. Presently अभी देखा जाए तो जो वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, राजस्थान और इन स्टेट्स पे ये आपकी प्रेजेंट है, लाइक उत्तर प्रदेश, बिहार, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड। और इसमें हैबिटेट की बात करें तो ये आर, ये अगर हैबिटेट की बात करें तो दे आर लाइक ओपन जंगल में, थोड़ा थॉर्नी रिवराइन इकोसिस्टम, एवरग्रीन, मतलब जहाँ जहाँ जिन जिन स्टेट्स में ये पाए जाते हैं टाइगर्स तो आप देख सकते हो। तो वहाँ पे चाहे मैनग्रोव्स हों, चाहे स्वैम्पी फॉरेस्ट हों, तो यहाँ ये पाए जाते हैं। एंड इवन जो टॉल ग्रास है वहाँ पे भी इन्होंने अपने आप को अडाप्ट कर रखा है। ये अच्छा स्विमर भी है, टाइगर एक अच्छा स्विमर भी है। एंड uh, ये जनरली हंट नाइट के अंदर जो है ये करता है, एक्टिविटीज़ की सनसेट के बाद जो है वो शुरू होती है। ये अपने प्रे को चेस करता है to a long distance during night hunting, और ये माइग्रेट कर सकता है लॉन्ग डिस्टेंस में फूड के सर्च में। स्मॉल प्रे में भी ये सर्वाइव कर सकता है। वाइल्ड टाइगर मोस्टली जो लार्ज और मीडियम साइज एनिमल जैसे सांभर, गौड़, चीतल, इन सबको खाता है, ये इनके फूड है, बफेलो है, और इवन लिपर्ड, पाइथन्स और स्लॉथ बियर्स और क्रोकोडाइल्स को भी ये मार सकता है। टेरिटरी जो है ये मेक टेरिटरी बनाता है, सेंट मार्किंग है, अपना जो भी वेस्ट मटेरियल इसका फीकल डिपॉजिट है उसको मार्कर के रूप में यूज़ करता है। फीमेल दो से छः बच्चों को जन्म देती है एंड ये अकेला रहेगा, solitary in nature, but family भी अनकॉमन नहीं है। डेंसिटी जो टाइगर्स की डिपेंड करती है वेजिटेशन कवर पे, वेजिटेशन कवर पे काफ़ी हद तक जो डेंसिटी है वो डिपेंड करती है, इन एडिशन टू जो प्रे की अवेलेबिलिटी की बात किया जाए। अब सिग्निफिकेंस टाइगर का इस इकोसिस्टम के अंदर और इंडियन कल्चर के अंदर देखा जाए सो ये एक सिंबलाइज भी करता है स्ट्रेंथ, पावर, ब्यूटी, ब्रेवरी को भी। एंड ये हिंदू माइथोलॉजी में भी है, जैसे माउंट, जैसे माना जाता है कि गॉडेस दुर्गा जो है इन पे सवारी करती हैं। टाइगर्स जो है क्लोजली एसोसिएटेड इसलिए इंडियन कल्चर के साथ भी है। टाइगर हाईएस्ट लेवल कंज्यूमर है फूड चेन की अगर बात करें तो बहुत सारे जो हेल्थ और हेल्थ है, क्योंकि जो हाईएस्ट लेवल पे फूड चेन में ऊपरी हिस्से में यही है, तो एक इकोसिस्टम को मेंटेन करने में इसका बड़ा एक महत्वपूर्ण रोल है। एंड ऑप्टिमम पॉपुलेशन अगर प्रेजेंट है तो इकोसिस्टम बना रहता है। जनरली जैसे सपोज करो कि जिन जिन को ये खाता है, अगर एक डियर की स्पीसीज़ है, अगर मान लो टाइगर उसका प्रे नहीं करता है तो उसकी जो स्पीसीज़ के नंबर बहुत तेज़ी से बढ़ते जाएंगे और उसके कंसेप्ट भी हम यूज़ करते हैं, that is competitive release. Survival जो टाइगर का है इन द वाइल्ड, ये एसेंशियल है कि अदर जो स्पीसीज़ वाइल्ड एनिमल्स की वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वो भी फूड चेन का हिस्सा है, they also able to survive. अगर टाइगर प्रेजेंट है तो इट ऑल्सो हाईलाइट्स की फॉरेस्ट के हेल्थ के बारे में, that forest is healthy. Tiger also act as a natural sanctuary to the forest resources against the exploitation of ever expanding human population. तो जैसे जैसे ह्यूमन पॉपुलेशन आपकी uh, बढ़ रही है, सो uh, उसको भी एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि एक जैसे जैसे पड़ रही है तो जंगल के अंदर जो टाइगर प्रेजेंट है तो उसके कंजर्वेशन एफर्ट्स की वजह से वी कैन से कि जो प्रोटेक्शन उस रीजन का एटलीस्ट थोड़ा फोकस किया जाता है। थ्रेट है वही हैबिटेट का fragmentation, human interference, loss corridor का है, प्रे बेस में है, फिर हंटिंग पोचिंग, ये सब इसके हैं। ये शेड्यूल फर्स्ट के अंदर है। आप एक बार जो भी मैंने वीडियोस कराए उनका एक बार ये देख लेना कि इनका कंजर्वेशन स्टेटस एक बार आप रीचेक कर सकते हो, ठीक है। तो ये क्योंकि सरकारी डॉक्यूमेंट है, अगर मान लो कुछ अपडेट हुआ तो देख लेना। कंजर्वेशन स्टेटस इसका एंडेंजर्ड है और ये अपेंडिक्स वन जो साइट्स के हैं, it has been placed under appendix one of the CITES. Next देखते हैं नेशनल बर्ड, जो नेशनल बर्ड है इंडियन पी फाउल है, साइंटिफिक नेम तो इसको याद नहीं रखना है। uh, इसके फीचर्स आप देख लो, जैसे अगर आप देखो कि मोर तो सभी ने देखा होगा, इसमें कोई यूनिकनेस नहीं है इसका, आप मतलब ऐसा नहीं कि आपको नहीं पता होगा। तो ये जैसे मोर, ये आपका मेल होता है जो इस टाइप के डांस करता है, इस टाइप का सुंदर जो दिखता है। इसकी साइज़ जो है ऑलमोस्ट टर्की के बराबर है, मतलब ये भी एक प्रकार का बर्ड बर्ड ही है। और ये देखने में कैसा है ये सब आपको मतलब जैसे इमेज आपने देखी उसी से करना, रादर देन आप इसको रट रहे हो वो बहुत मुश्किल होगा। मेनली ये रेसिडेंट बर्ड है और थ्रू आउट इंडियन मेनलैंड में पाया जाता है। दिन के टाइम पे प्रेजेंट रहता है, फ्लॉक्स में आ, या झुंड में जो है ये मूव करता है। ओमनीवोरस ओमनीवोरस है, it means it consumes everything. Breeding जो सीज़न है जून टू सितंबर है। मेनली आठ अठारह सौ मीटर से नीचे जो सी लेवल है, आप कह सकते हैं कि 800 metre below the sea level ये आपका पाया जाता है। अगर सी लेवल की बात करें तो ये बिलो एल्टीट्यूड ऑफ 1800 मीटर में पाया जाता है। मॉइस्ट और ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट में ये जो है आपका पाया पाया जाता है। एंड ब्रीडिंग सीजन के बाद से जो फ्लॉक्स हैं to be made up only of females, अगर ब्रीडिंग सीज़न ख़त्म होने के बाद से जो जो आपका जो झुंड रहता है इनका, उसमें फीमेल्स और छोटे बच्चे ही प्रेजेंट आपके होते हैं। और ये open early like found in the open early in the morning and tend to stay in cover during the heat of the day, मतलब कवर करके छुप के पेड़ के नीचे ये जैसा भी ऐसा प्रेजेंट रहता है। तो ये इस टाइप का इसका बिहेवियर आप, आपका होता है। अगर डिस्टर्ब होता है they usually escape by running and rarely take a flight, मतलब बहुत मुश्किल होता है ये मतलब उड़ के जाना, ये भागता है। एंड लाउड साउंड भी प्रोड्यूस करता है। जो पी फाउल की अगर हम बात करें, मतलब जो मेल है, दे मे, uh, जो फीमेल है, they may call at a night when, when alarmed at neighbouring birds may call in relay like a series, मतलब अगर कोई ऐसा उनको लगता है डर सा तो उसमें ये आवाज़ निकालते हैं। कई प्रकार के इसके वेरिएंट्स भी प्रेजेंट हैं कई, और uh, वो आवाज़ आपके निकालते हैं। And the feed on even small snakes भी ये uh, खा सकते हैं, ये भी है। एंड यहाँ पे even during the night tall trees के अंदर ये आपके प्रेजेंट होते हैं। And they sometimes make use of rocks, जो है रॉक्स है ये बिल्डिंग्स ऊपर प्रेजेंट है उसमें भी। पीकॉक का इंपॉर्टेंस इंडियन कल्चर के अंदर भी बहुत अधिक है, जैसे आप कह सकते हो लॉर्ड कृष्णा के कंटेक्स्ट में है। फिर मयूर शब्द संस्कृत में इसके लिए इस्तेमाल भी किया जाता है, बहुत सारी पोएट्री और इन सब में भी इनका जो है इम्पोर्टेंस है। उसके बाद इसे एसोसिएट किया जाता है कि ये आ, आ, आप वाहक हैं या आप कह सकते हैं कि आ, जो लॉर्ड कार्तिकेय हैं उनका, उनका ये एक तरीके से वाहन है। इवन उत्तर रामायण की बात करें तो वहाँ पे भी इंद्र जो है, हेड गॉड द इंद्र, हो unable to defeat Ravana shelter under the wings of peacock, है ना। और अनदर जो स्टोरी है, और भी कई सारे इस टाइप से जो सोच और स्टोरीज हैं, है ना, रिलीजियस टेक्स्ट के कंटेक्स्ट में अगर देखा जाए। थ्रेट की बात करें, अच्छा यहाँ ये भी याद रखना है कि इवन ये लोगो है, logo of US National Broadcasting Company television network and Sri Lanka airlines की भी ये एक प्रकार से लोगो के रूप में भी यूज़ होती है। थ्रेट्स और प्रोटेक्शन की बात करें तो थ्रेट में तो देखो वही सारी चीज़ें हैं, ख़ास तौर से देखा जाए हैबिटेट का फ्रेगमेंटेशन एंड ऑल। सो जो पॉपुलेशन है वो आपका लगभग एक लाख है, लेकिन इलीगल पोचिंग और मीट इनके सब के लिए वजह से इसके नंबर भी बहुत तेज़ी से आपके रिड्यूस हो रहे हैं। बर्ड जो है it can be nuisance to agriculture, क्योंकि क्रॉप को डैमेज भी कर सकता है, एडवर्स इम्पैक्ट क्रॉप में देखने को मिलता है। शेड्यूल वन जो है आपका part three of wild life protection act 1971 इसे लीस्ट कंसर्न कैटेगरी के अंदर है। मैंने जैसे कहा कि एक बार आईयूसीएन स्टेटस आप लोग थोड़ा सा देख लेना। It has और not been restricted under CITES. Dolphin की बात करें जो कि हमारा नेशनल एक्वेटिक एनिमल है, सो Dolphin है, जैसे ये आपकी Dolphin है, साइलेंट फीचर आप इस Dolphin को एक बार देख लेना, उसी से कर लो। बट यहाँ पे आपको देखना है कि auditory senses are very developed, मतलब ये आवाज़ से चीज़ें बहुत तेज़ी से डिटेक्ट कर सकती है, हाई फ्रिक्वेंसी इको जो है जनरेट कर सकती है, क्योंकि देख तो सकती नहीं है, तो ये जो ये साउंड वेव्स जनरेट होती हैं इसके बेसिस पे ही ये आ, आप कह सकते हैं कि जब ये मूव करती है Dolphin पानी के अंदर तो रास्ता आ, उसे मिल पाता है।
इसकी आइज़ बहुत ही स्मॉल होती है, पिन होल की तरह। And the top of the head there is a blow hole in the shape of a longitudinal slit. Colour जो है वेरी करता है कई लेवल पे अगर देखा जाए देखा जाए तो। ये पाई कहाँ से जाती, कहाँ जाती, गंगा है, ब्रह्मपुत्र है, कर्नाफुली, मेघना जो है विद इन इंडियन टेरिटरी, तो वहाँ ये पाई जाती है। एंड जो डीप फ्लोइंग वाटर है, गहरा थोड़ा पानी है, वहाँ साउथ एशियन जो रिवर डॉल्फिन्स है, वैरायटी ऑफ श्रिम्स, फिशेस, इनको ये खाती है। एंड इको लोकेशन के बेसिस पे इजीली इधर से उधर मूव भी कर सकती है और शॉर्ट डिस्टेंस लगभग 20 से 30 किलोमीटर तक यह इजीली मूव कर सकती है। थ्रेट वही पोचिंग है, नेट में फंस जाती है, मीट के लिए लोग मारते हैं, यही सब है। और कई प्रयास किए भी जाते हैं, कई प्रकार किए जाते हैं। अभी आप कमेंट सेक्शन में बताना या इसको देखना कि आप कह सकते हैं कि किस स्टेट के अंदर इसके लिए डॉल्फिन से रिलेटेड सेंचुरी भी बनाई गई है, कमेंट सेक्शन में बताना कौन सा है। तो यहाँ पे शेड्यूल 1 के अंदर इसको इंक्लूड किया गया वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर, हाईएस्ट लेवल का प्रोटेक्शन है। कंजर्वेशन स्टेटस इसका एंडेंजर्ड है और अपेंडिक्स 1 ऑफ द साइट्स के अंदर भी है। एलिफेंट की बात करें तो एलिफेंट में एशियन जो एलिफेंट है लार्जेस्ट लिविंग लैंड एनिमल है। <clears throat> इसका मैसिव बिल्ड होता है। मेल जनरली बहुत बड़े बड़े उसके दांत होते हैं, वो मेल में ही होता, फीमेल में नहीं होता। 50% जो फीमेल एशियन एलिफेंट्स हैं दे हैव टसेस। और फिर उसके ऊपर है ना, जैसे अगर एलिफेंट का देखोगे हाइट जो है ये विद इन रेंज 275 से 320 सेंटीमीटर तक की हाइट आपकी होती है। एलिफेंट्स जो हैं may be seen dwelling on land at sea level, plain, hills में भी पाए जा देखने को मिलते हैं। इवन हायर एल्टीट्यूड पे भी देखने को, जो उत्तराखंड और इन जगह भी आपको एलिफेंट्स देखने को मिल जाएंगे। इन इंडिया ये उत्तरांचल है, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, कर्नाटक, गोवा, केरला, तमिलनाडु, बिहार, इन सब में पाए जाते हैं। एंड ये थोड़ा सा जहाँ पे वाटर सोर्सेस और ग्रासेस हों वहाँ पे ज़्यादा रहते हैं। और वैरायटी ऑफ फॉरेस्ट में they can be present. Even shola forest जो आपके सदर्न पार्ट तमिलनाडु इलाके में प्रेजेंट है वहाँ भी पाए जाते हैं। फिर मॉस्ट मॉइस्ट और ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट में भी आपके पाए जाते हैं। टी, कॉफ़ी और जहाँ एक प्लांटेशन आपकी होती है वहाँ भी देखने को ये आ, मिलते हैं। So they consume 270 K G of vegetation a day, spend nearly two से टू थर्ड जो डे है फीडिंग में ही इनका 16 घंटे के आसपास समय जाता है। लाइफ स्पेन 60 से 70 है। मेच्योर जो मेल है वो अकेला रहता है स्मॉल ग्रुप में। फीडिंग और मीटिंग के समय मेल्स जो है फीमेल से एसोसिएट होती हैं और ग्रुप में लगभग 20 से 30 आपके मेल फीमेल और एडल्ट्स सब आपके प्रेजेंट रहते हैं। ये जो एनिमल है, दिस एनिमल जो है ये वाइडली डोमेस्टिकेटेड है और it has been used in forestry practices centuries में। जैसे मान लो इसमें बैठ के इधर से उधर और सर्वे टाइप करना, टूरिज्म में भी काफ़ी इस्तेमाल जो है वो आपका होता है। इवन लॉर्ड गणेशा जो है उनसे इनको जोड़ के देखा जाता है। थ्रेट मेन इनका जो कॉरिडोर है उसका लॉस है, हैबिटेट का फ्रेगमेंटेशन है, हंटिंग है, रेल एक्सीडेंट है, ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं।
एलिफेंट भी शेड्यूल वन के अंदर प्रोटेक्टेड है, कंजर्वेशन स्टेटस एंडेंजर्ड है और अपेंडिक्स वन जो साइट्स की है उसमें इसको प्रोटेक्शन आपका दिया गया है। तो ये ये इस हिसाब से हमने सारी जितनी भी स्पीसीज़ हैं उनको कवर कर ली है। अच्छा, आ, ये आप लोगों का प्लेलिस्ट है वो देख लेना। इस साल अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स है 2024 के लिए, तो इस कोर्स को मिस नहीं करना है। और इसमें मैंने सारा का सारा जितना भी टॉपिक्स हैं आपके लिए, आ, आ, जो कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट्स हैं, polity, geography, environment, science and technology, international relation, सब कुछ आपका कवर हो रहा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स है। ऑलरेडी कल भी मैंने आपको देखोगे prelims पॉइंटर के जो क्वेश्चंस हैं एक बढ़िया पीडीएफ बना के आप लोग को दे दिया है, तो आपको बस उसको रीड करना है, रिवाइज करना है, that will be of a great help. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कोर्स। इसके अलावा कोर्स जो लॉन्च हो चुके हैं बस उसका ज्वाइनिंग लिंक मैं क्रिएट आज कर दूंगा आप लोग के लिए। तो कोर्स अभी इंटरनेशनल रिलेशन, एग्रीकल्चर और साइंस टेक, तो ये तीन कोर्स आपके लिए क्रिएट हो चुके हैं prelims के कंटेक्स्ट में भी, और ये कोर्स इवन अगर आप पच्चीस की तैयारी कर रहे हो तब भी आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। तो आईआर हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, साइंस टेक का कोर्स हो गया, तो ये तीन कोर्स आपके लिए और क्रिएट हो गए। तो सारी जानकारी आपको Saurabh Pandey U P S C dot com पर मिल जाएगी, या Saurabh Pandey C S E app में जो लेटेस्ट कोर्स है उनको आप देख सकते हैं। कोई क्वेरी है तो इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं या फिर इस पर मेल कर सकते हैं। ज्वाइन कैसे आपको करना है कि Saurabh Pandey U P S C dot com पर जाना है, यहाँ पे कोर्सेज पे क्लिक कर देना है, यहाँ पे यहाँ पे आपको ऐसा आएगा तो यहाँ पे क्लिक करके web dot Saurabh Pandey U P S C dot com ऐसा आएगा, नंबर डाल के आपको ज्वाइन कर लेना। कोई क्वेरी है तो इस पर आप मैसेज करें या फिर इस पर आपको मेल करना। तो जैसा मैंने आपको बताया बताया है कि आप Saurabh Pandey C S E app download करना, उस पर सारी जानकारियाँ जो है वो आपको अवेलेबल हो जाएंगी। तो आज के लिए इतना ही। I hope ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। Thank you everyone, thank you.